जीविका अपने पति संभव, देवर रोहन, सास बीना और ससुर प्रमोद के साथ रहती है। उसकी अपने देवर के साथ काफी अच्छे से जमती है, लेकिन घर वाले रोहन के साथ कुछ दिनों से ठीक से पेश नहीं आते। माँ पापा, मुझे थोड़े पैसों की जरूरत थी, वो दुकान में नया माल लाना है ना, इसीलिए चाहिए थे मुझे। अरे क्या नया माल लाना है, तेरी दुकान की तो ऐसी की तैसी, इतने दिनों से बस हमसे ही पैसे लेते आ रहा है। किसने कहा था तुझे वो कपड़ों की दुकान खोलने के लिए? अरे जिसकी पढ़ाई की है उसकी जॉब करना, नालायक कहीं का कपड़ों की दुकान खोल के बैठा है। लेकिन पापा। देख रोहन, तेरे पापा बिल्कुल सही कह रहे हैं। अरे कितना लंबा समय हो गया है, कब से तूने वो बिजनेस शुरू किया है, लेकिन अभी तक कोई अच्छा नतीजा नहीं मिला है हमें। देख, ये सब काम तो छोड़ दे और कोई अच्छी सी नौकरी देख, बता दे रही हूँ तुझे। रोहन, यूं बार बार माँ पापा को परेशान मत किया कर, समझा ना? अगर तुझे वो बिजनेस चलाना है तो तू खुद कहीं से पैसों का जुगाड़ कर, वरना चुपचाप कोई नौकरी देख ले। तेरी पढ़ाई पूरी हो चुकी है, अब तो तुझे आसानी से जॉब भी मिल सकती है, तो फिर तू ये बिजनेस क्यों कर रहा है? आप लोग मेरी बात समझने की कोशिश क्यों नहीं कर रहे? अगर अभी आप लोग मुझे सपोर्ट करोगे तभी आगे जाकर मेरा बुटीक अच्छे से चल पाएगा। मैं आप लोगों को दावे के साथ कहता हूँ कि मैं अपनी मेहनत से अपने इस कपड़े के बिजनेस को आगे जरूर लेकर जाऊंगा। बस अभी के लिए मुझे आप लोगों के सहारे की जरूरत है। नहीं मिलेगा कोई भी सपोर्ट, चल दफा हो जा अब। और खबरदार, अगर आइंदा से तूने अपने उस घटिया बिजनेस को लेकर कोई भी बात की तो मेरे कान पक चुके हैं उसके बारे में सुन सुनकर। रोहन को कोई भी समझ कर नहीं लेता, जिस कारण वो दुखी होकर घर के पास वाले गार्डन में जाकर बैठता है। तभी वहां पर उसकी भाभी यानी जीविका आ जाती है। रोहन, अरे जीविका भाभी, आप यहाँ पर? हाँ रोहन, मैं जानती हूँ तुम्हारे मन पर, तुम्हारे दिल पर इस वक्त क्या गुजर रही है, लेकिन तुम चिंता मत करो, तुम्हारी भाभी है तुम्हारे साथ। ये लो रोहन, ये कुछ पैसे हैं जो मैंने अपने साइड में बचा कर रखे थे। ये पैसे तुम अपने बिजनेस में इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन भाभी।
ये पैसे तो आपके हैं, मैं आपसे पैसे कैसे ले सकता हूँ? देखो रोहन, तुम इन पैसों के बारे में इतना मत सोचो, क्योंकि मुझे तुम पर पूरा भरोसा है कि तुम अपने बिजनेस में तरक्की जरूर करोगे। घर वाले इस बात को भले ही ना समझ पाए, लेकिन मैं जरूर समझ सकती हूँ। और हाँ, तुम्हें जब जब पैसों की जरूरत होगी तुम मुझसे पैसे ले सकते हो, ठीक है ना? थैंक यू सो मच भाभी, आप सच में बहुत अच्छी हो। You are most welcome Rohan. फिर एक दिन जब जीविका बाहर शॉपिंग करने गई होती है, तभी उसे घर आने में देरी हो जाती है और तभी रोहन और जीविका साथ में घर आते हैं और उन दोनों को साथ में देखकर बीना और प्रमोद को काफी हैरानी होती है। अरे तुम दोनों साथ में कैसे आ रहे हो? अरे माँ, भाभी मॉल के पास अकेली खड़ी थी, क्या आपका इंतजार कर रही थी और मैं वहीं से गुजर रहा था, इसीलिए मैंने सोचा कि इन्हें अपने साथ ही लेकर आऊं। अरे लेकिन इतना ही था तो तुम संभव को बुला लेती ना बहू, रोहन के साथ आने की क्या जरूरत थी? लेकिन पापा जी, उसमें क्या होता है, अगर मैं रोहन के साथ आ गई तो क्या हुआ, मैंने कोई गुनाह थोड़ी ना किया है। हाँ वही तो। अरे चुप रहो तुम दोनों, तुम दोनों को कोई समझ नहीं है कि दुनिया वाले कितने बुरे हैं और उनकी सोच भी। तुम दोनों के रिश्ते में जितनी दूरियां और जितनी मर्यादा रहेगी उतना ही तुम दोनों के लिए भी अच्छा रहेगा। क्या ये आप क्या कह रहे हैं माँ जी? कुछ नहीं, अब ज्यादा दिमाग मत लड़ा और जितना कहा है उतना ही कर। अब अंदर चल और जल्दी से हाथ मुंह धोकर सबके लिए खाना लगा दे। बहुत डोल लिया तुम दोनों ने घर के बाहर, अब घर के काम निपटा जल्दी, घुमक्कड़ कही की। फिर जीविका अंदर चली जाती है। ऐसे ही संडे के दिन। अरे ये क्या है बहू, आज तो संडे है ना, तो आज तो संभव के लिए उसका पसंदीदा बटर चिकन बनना चाहिए, तो फिर ये हैदराबादी पुलाव क्यों बनाया है तुमने? वो क्या है ना पापा जी, आज रोहन भी हमारे साथ लंच कर रहा है। हर रोज तो रोहन हमारे साथ खाना खा ही नहीं पाता, इसीलिए आज मैंने उसके पसंद का यह पुलाव बनाया है। लो ना रोहन, ये दही और चटनी भी लो। अरे बंद करो ये सब नौटंकी, ये रोहन तो बस यहाँ पर मुफ्त की रोटियां ही तोड़ने बैठा है और कुछ नहीं आता इसे।
घर में तो एक पैसा भी नहीं देता, बस लेकर जाना आता है इसे। संभव, ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? रोहन तुम्हारा छोटा भाई है, जरा तमीज से बात करो। संभव एकदम सही कह रहा है। अरे इसकी उम्र में तो संभव पैसे कमाकर घर में देता था, लेकिन ये ये तो कुछ नहीं देता, उल्टा हमें ही आज तक इसे पोसना पड़ रहा है। लेकिन माँ जी, रोहन अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा है और वो बिजनेस है, उसे सेटल होने में समय तो लगेगा ही ना। यूं ताने कसते रहने की जगह हमें तो उल्टा रोहन का साथ देना चाहिए। बस बहू, बहुत ले ली तुमने रोहन की साइड, भूलो मत, ये तुम्हारा देवर है, कोई दोस्त या यार नहीं, समझी तुम? अपने रिश्ते की हैसियत में रहो, ज्यादा उछलो मत और इसकी तरफदारी करना बंद कर दो। हम हमारा देख लेंगे, ये हमारा बेटा है और संभव का भाई है। तुम इस घर की बहू हो और रोहन की भाभी, तो भाभियों वाली बातें करो। अगली बार से मैं ये सब सहन नहीं करने वाला। पर पापा जी, मैं तो बस। जीविका भाभी, रहने दीजिए, कोई बात नहीं, मैं बाहर खाना खा लूंगा। इतना कहकर रोहन वहां से चला जाता है। वो एक अन्न का निवाला भी नहीं खाता, जिस कारण जीविका को बहुत दुख होता है। फिर एक रोज जब जीविका और संभव दोनों एक मूवी डेट पर जाने वाले होते हैं, तभी संभव उस प्लान को आखिरी मिनट पर कैंसिल कर देता है, क्योंकि उसे ऑफिस में कुछ काम आ जाता है। इससे जीविका बहुत उदास हो जाती है और तभी वहां पर रोहन आता है। टड़ा, ये देखो भाभी, मैंने ऑनलाइन टिकट्स बुक कर दी है। अरे रोहन, लेकिन इसकी क्या जरूरत थी? भाभी, मैं जानता हूँ आप और संभव भैया मूवी देखने जाने वाले थे, लेकिन भैया ने हर बार की तरह लास्ट मिनट पर इस बार भी प्लान कैंसिल कर दिया है। हाँ रोहन, तुमने सही कहा, कोई बात नहीं भाभी, अब मैं आ गया हूँ ना, अब हम दोनों साथ में मिलकर आपकी फेवरेट मूवी देखेंगे। पर रोहन, देखो भाभी, अब जैसे आप मेरे सैड मूड को ठीक करती हो तो मेरा भी फर्ज बनता है ना कि आपके सैड मूड को ठीक करे। चलिए अब टाइम वेस्ट किए बिना जल्दी से थिएटर पहुंचते हैं, कुछ ही देर में मूवी शुरू होने वाली है। ठीक है रोहन, चलो चलते हैं।
रोहन और जीविका दोनों साथ में मूवी देखने जाते हैं और आते वक्त सड़क पर आइसक्रीम खाकर बाइक पर राइड करते हुए आते हैं। उन्हें इस तरह जाते हुए देखकर बीना की सहेली उसे फोन करके सारी बातें बता देती है। क्या? और नहीं तो क्या बीना, अभी अभी तेरी बहू को तेरे छोटे बेटे के संग गाड़ी पर घूमते हुए देखा मैंने, मानो दो यार घूम रहे थे, ऐसा लगा मुझे। अरे अपनी बहू को संभाल के रख और बेटे को भी समझा दे, देवर भाभी का रिश्ता है दोनों का, कहीं हंसी मजाक में ये रिश्ता किसी गलत दिशा में ना चला जाए। अपनी सहेली की ये बातें सुनकर बीना को बहुत गुस्सा आता है। जब जीविका और रोहन घर वापस आते हैं तभी बीना और प्रमोद उन दोनों को खूब डांटते हैं। अरे बेशर्म, तुम दोनों को हजार बार कहा है मैंने कि एक साथ इतना मत रहा करो। अभी अभी मेरी सहेली का फोन आया था मुझे और वो मुझे बता रही थी कि कैसे आवारा दोस्तों की तरह तुम दोनों बाइक पर घूम रहे थे। तो उसमें क्या हुआ माँ, घूम ही तो रहे थे, थोड़ी ना कोई गलत काम कर रहे थे। रोहन, अपनी माँ को उल्टा जवाब देने की जुर्रत भी मत कर। अरे तुम दोनों देवर भाभी हो, अगर अपनी भाभी से यूं चिपका रहेगा तो लोग तो ताने देंगे ही ना। इतना ही नहीं, लेकिन शादी के लिए तुझे कोई लड़की भी नहीं मिलेगी फिर। लेकिन माँ जी, दुनिया वालों के लिए हम क्यों बदले? हमें जैसा जीना है हम वैसे क्यों नहीं जी सकते? जीविका, हर बार तुम्हें माँ पापा से बहस करना जरूरी है क्या? अरे जितना उन्होंने कहा है उतना ही करो ना। और तू रोहन, आज के बाद तू मेरी बीवी को लेकर कहीं भी नहीं जाएगा और इससे दूर ही रहेगा, वरना मैं तेरी टांग तोड़ दूंगा। मैं अब अच्छी तरह से समझ रहा हूँ सब कुछ। जीविका और रोहन के रिश्ते को सभी घर वाले गलत समझने लगते हैं। एक रात जब रोहन को तेज बुखार आता है तब उसके पास कोई भी नहीं होता, इसीलिए जीविका रात में उसके माथे पर पट्टी रखती है और उसे काढ़ा भी पिलाती है और उसकी वहीं पर बैठे-बैठे आंख लग जाती है। फिर थोड़ी देर बाद में जब संभव की आंखें खुलती है तब वह जीविका को कमरे में से गायब देखता है। अरे ये जीविका कहाँ चली गई? फिर संभव बाहर निकलकर जीविका को घर में ढूंढने लगता है। तब उसे जीविका रोहन के कमरे में सोई हुई दिखाई देती है। जीविका को रोहन के कमरे में देखकर संभव को बहुत गुस्सा आता है और वो जोर से चिल्ला पड़ता है, जीविका संभव की आवाज सुनकर जीविका और रोहन नींद से जाग जाते हैं और तभी संभव रोहन को एक थप्पड़ लगाता है। भैया, क्या हुआ है? आपने मुझे क्यों मारा? संभव, ये तुम क्या कर रहे हो? तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या? रोहन को पहले से ही कितना तेज बुखार है और ऊपर से तुम उसे क्यों मार रहे हो? तभी वहां पर बीना और प्रमोद भी आते हैं। अरे बंद करो तुम दोनों अपना ये फालतू का नाटक। मुझे अच्छी तरह से समझ आ रहा है कि तुम दोनों के बीच में आखिर क्या खिचड़ी पक रही है। जीविका बहू, अपने देवर के साथ सोते हुए तुझे शर्म नहीं आई क्या? छी, इतनी कैसे गिर सकती है तू? अरे तुम दोनों को कितनी बार समझाया है मैंने, लेकिन तुम दोनों अपनी एक घटिया हरकतों से बिल्कुल बाज नहीं आए। पापा, मैं बुखार से तप रहा था, इसीलिए भाभी यहाँ पर आई थी। इन्होंने ही मेरे सर पर पट्टियां रखी और मुझे काढ़ा भी पिलाया और शायद पट्टियां बदलते वक्त ही उनकी आंख लग गई। भगवान की सो पापा, आप लोग जैसा सोच रहे हो ना, वैसा कुछ भी नहीं है। चुप कर तू, अब तुम दोनों इस घर में नहीं रहोगे। तुम दोनों को जितनी रंगरलियां मनानी है बाहर जाकर मनाओ, लेकिन यहाँ पर नहीं। चलो निकलो यहाँ से। संभव बिल्कुल सही कह रहा है। अरे तुम दोनों को इस घर में रहने का कोई हक नहीं है। अरे आप लोग क्या निकालोगे हमें? हमें खुद को ही अब इस घर में बिल्कुल भी नहीं रहना है। ऐसे ससुराल में रहने का मुझे भी कोई शौक नहीं है, जहाँ पर मेरे चरित्र पर ही सवाल उठाया जाए और जहाँ पर रिश्तों की मर्यादा ना हो। अरे मैंने हमेशा से ही रोहन को अपने छोटे भाई की तरह समझा है और उसने भी हमेशा से ही एक अच्छे छोटे भाई की तरह मेरा साथ दिया है, इसीलिए हम दोनों के बीच में इतना लगाव है। लेकिन आप जैसे घटिया सोच वाले लोगों के दिमाग में ये सब बातें समझ में नहीं आ सकती। भाभी बिल्कुल सही कह रही है। अरे जब मुझे आप सबके सहारे की जरूरत थी तब मेरे साथ कोई भी नहीं था, सिर्फ भाभी ने ही मुझे सहारा दिया। उन्होंने मुझे पैसों की मदद की और बाकी हर एक प्रकार की भी मदद की, और आज उन्हीं की वजह से मेरा बचा कुचा बिजनेस डूबने से बच गया है। भाभी तो हमेशा से ही मेरे लिए एक बड़ी बहन की तरह रही है, और अगर आप लोग और दुनिया वाले हमारे इस प्यार से भरे रिश्ते को समझ नहीं सकते तो उसमें हमारी कोई गलती नहीं है। हम इस घर में अब और नहीं रहेंगे। चलिए भाभी। फिर जीविका और रोहन दोनों भी घर छोड़कर जाने लगते हैं और उन दोनों की बातें सुनकर उनके घर वालों को काफी ज्यादा शर्मिंदगी महसूस होती है।
रुक जाओ जीविका बहू, रोहन बेटा रुक जा, हमें माफ कर दो बच्चों, हमने तुम दोनों को गलत समझा है। हमने तुम दोनों का रिश्ता लोगों के नजरिए से और अपनी गिरी हुई छोटी सोच से तोला है, लेकिन आज तुम दोनों ने देवर और भाभी के रिश्ते की परिभाषा ही बदल दी है। हाँ बहू, रोहन बेटा, माफ कर दो हमें, लेकिन ये घर छोड़कर मत जाओ, क्योंकि अब हम समझ चुके हैं कि तुम दोनों गलत नहीं थे। अरे गलत तो हम लोग हैं जो हमने लोगों के बारे में सोचा, और लोगों का क्या है वो तो कहते ही रहेंगे, चाहे वो अच्छा हो या बुरा। लेकिन आज हमें तुम दोनों के रिश्ते का अच्छापन दिख चुका है और हमारी आंखें भी खुल चुकी है बेटा। हाँ जीविका, प्लीज मुझे माफ कर दो, और छोटे तू भी मुझे माफ कर दे, और थैंक यू सो मच हमें इतनी बड़ी सीख देने के लिए कि देवर भाभी का रिश्ता भाई बहन से कम नहीं होता और वो दोनों भी एक दूसरे का सहारा बन सकते हैं, ठीक किसी दोस्त या किसी भाई बहन की तरह। घर वालों की माफी सुनकर वो दोनों उन्हें माफ कर देते हैं और पूरा परिवार फिर से साथ मिलकर हंसी खुशी रहने लगता है। सुनीता एक कॉलेज जाने वाली लड़की होती है। वो अपनी माँ अल्पना, भाई विकास और भाभी नेत्रा के साथ रहती है। एक दिन की बात है। क्या यार रूपा, ऐसा क्या देख रही है फोन में जो इतनी घुसी पड़ी है? अरे सुने ना, ये देख हमारे कॉलेज की रिद्धि, वो आर्ट एंड क्राफ्ट की वीडियोस बनाती है और उसकी वजह से ये कितनी फेमस हो गई है सोशल मीडिया पर। और ये साक्षी, ये भी अपने ब्लॉग से धूम मचाती रहती है इंटरनेट पर। उसके रिसेंट ब्लॉग को तो पूरे एक लाख व्यूज आए हैं। क्या बात कर रही है तू रूपा, सच में? हाँ सुनैना, सच कह रही हूँ मैं। रूपा की बातें सुनकर सुनैना के मन में भी सोशल मीडिया पर फेमस होने की इच्छा जागती है और फिर वो अपने घर जाकर ट्रेंडिंग कंटेंट पर रिसर्च करने लगती है। अरे यार, मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, क्यों ना मैं कुकिंग रिलेटेड कुछ पोस्ट करूं। मुझे खाने पीने के वीडियोस देखना बहुत पसंद है और मैं वीडियो शूट करने के बहाने खाना बनाना सीख भी जाऊंगी। हाँ, यही सही रहेगा। तो तय रहा, मैं बनाऊंगी एक कुकिंग चैनल। फिर सुनैना अपने घर की रसोई में जाती है और अपनी माँ और भाभी से कहती है, नेत्रा भाभी, माँ, आज आप दोनों को रसोई को छुट्टी है। लेकिन क्यों बेटा, तू हम सबको पार्टी दे रही है क्या? हाँ सुनैना, आखिर बात क्या है? बस कुछ वैसा ही समझो। अरे वाह बेटा, क्या बात है। फिर सुनैना सबको अपने फूड चैनल के बारे में बताती है और तभी, माँ, भाई भाभी, आप लोग प्लीज मुझे इस नई जर्नी में सपोर्ट कीजिए। मैं कुछ हटके और इंटरेस्टिंग रेसिपीज बनाने वाली हूँ। ऐसी रेसिपीज जो ना ही किसी ने बनाई होगी, खाई होगी या फिर देखी होगी। <laughs> अरे लेकिन जाने दीजिए ना माँ जी, सुनैना का इतना मन है तो इसे करने दीजिए। ठीक है, तुझे जो करना है तो कर सकती है, लेकिन ध्यान रहे तेरे इस वीडियो के चक्कर में पढ़ाई पर कोई असर नहीं होना चाहिए। अभी अभी बारहवीं से तेरहवीं में गई है तू, पहला साल है ना इस नए कॉलेज में। हाँ माँ, आप चिंता मत कीजिए एंड जस्ट चिल, मैं सब मैनेज कर लूंगी। आफ्टर ऑल मैं तो मल्टीटास्कर हूँ ना। <laughs> सभी सुनैना को रसोई में अपनी रेसिपी बनाकर वीडियो शूट करने की परमिशन तो दे देते हैं, लेकिन उन्हें क्या पता था कि उन्होंने उसे परमिशन देकर सबसे बड़ी गलती कर दी है। सुनैना पहले वीडियो के लिए फैंटा मैगी बनाती है और उसे सबको परोसती भी है। उस मैगी का एक निवाला खाकर ही सब उस निवाले को थूक देते हैं और गुस्से से सुनैना को सुनाने लगते हैं। छी सुनैना, ये कितनी घटिया और बेस्वाद मैगी बनाई है तूने, इसे खाकर तो मेरे ऊपर का टिकट ही कट जाएगा। छी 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 छी। नेत्रा बहू, जल्दी से पानी दे मुझे। ये लीजिए माँ जी। और सुनैना, प्लीज तुम खाना मत बनाया करो, क्योंकि ये मैगी तो बहुत ही बुरी बनी थी। लेकिन नेत्रा भाभी, माँ, ये तो फैंटा मैगी है, तो इसका टेस्ट तो ऐसा ही होना चाहिए ना। क्या? छी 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 छी, इसका मतलब हमने फैंटा मैगी खाई? मुझे तो यह सोचकर ही उल्टी आ रही है। अरे पागल लड़की, मैगी को पानी से बनाया जाता है, फैंटा से नहीं। और ये बात तो एक छोटा बच्चा भी जानता है, फैंटा एक कोल्ड ड्रिंक है। मैं जानती थी कि ये नालायक लड़की ऐसे ही कुछ बखेड़ा करेगी, इसीलिए मैं इसे रसोई में घुसने ही नहीं दे रही थी, क्योंकि इसे तो कुछ आता ही नहीं है, कुछ भी बना देती है, पागल कहीं की। देखो सुनैना, हटके और अनोखे के चक्कर में आकर कुछ भी बकवास खाना मत बनाओ। देखने वाले लोग कोई पागल नहीं है जो तुम कुछ भी बनाओ और वो मान जाएंगे। और नहीं तो क्या। अरे फैंटा मैगी का नाम सुनकर ही मुझे तो घिन सी आने लगी है। आगे से तो मैं सिंपल मैगी भी नहीं खाऊंगा। और नहीं तो क्या। अरे तूने जो हम सबके लिए दिया है ना, वो थोड़ा सा तू भी चख कर देख, फिर तुझे समझ में आएगा। लेकिन अब बस बहुत हुआ, अब तू अपनी रेसिपीज और वीडियो शूटिंग बंद कर और चुपचाप पढ़ने जाकर बैठ। बाकी मैं कुछ नहीं जानती। और लेकिन माँ, अल्पना सुनैना की कोई बात नहीं मानती और वो उसे रसोई में आने से मनाही करती है। लेकिन फिर भी सुनैना अपनी हरकतों से बाज नहीं आती और अपनी माँ के सो जाने के बाद में वो रसोई में जाकर नई नई रेसिपीज के एक्सपेरिमेंट करती है। चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन मैं वीडियो बनाना नहीं छोड़ूंगी। मैं अब हर दो दिन में वीडियोस पोस्ट करूंगी और मेरी हटके रेसिपीज देखकर सभी लोग मुझे फॉलो करेंगे और मैं पक्का फेमस हो जाऊंगी। और आज मैं बनाने वाली हूँ काला बर्गर। काला बर्गर ये नाम तो अपने आप में ही अनोखा और अतरंगी है। इस स्वादिष्ट बर्गर को देखने के बाद तो सबके मुंह में पानी ही आ जाएगा। <laughs> फिर सुनैना उस काले बर्गर की रेसिपी शूट करने लगती है और तभी ब्रेड को काला करने के चक्कर में वो अपने हाथ ही जला बैठती है और जोर जोर से चिल्लाने लगती है। ओ, ओ, मेरा हाथ, माँ, भैया। <laughs> सुनैना की आवाज सुनकर सभी लोग दौड़ते हुए किचन में आ जाते हैं। क्या हुआ सुनैना, तुम ठीक तो हो ना? अरे बाप रे, अरे ये पूरी रसोई का क्या हाल करके रखा है तुमने सुनैना। हे भगवान, अरे कितनी निर्लज्ज लड़की है तू। मेरे मना करने के बावजूद भी तू यहाँ पर लौट आई। अरे तेरी कचरे जैसी रेसिपीज को बनाने के चक्कर में तूने मेरे रसोई का क्या हाल बनाकर रख दिया है, बेवकूफ कहीं की। सॉरी माँ, वो मैं काला बर्गर बना रही थी तो मुझे लगा कि ब्रेड को दोनों तरफ से जलाना होता है, तो मैं उसी चक्कर में अपना हाथ जला बैठी। लेकिन सुनैना, तुम्हें ये सब करने की क्या जरूरत थी? तुम्हें माँ ने ये सब करने से मनाही की है ना? और तुम्हें अच्छी तरह से पता है कि एक हफ्ते बाद तुम्हारी कॉलेज में एग्जाम है और अब तो तुम्हारा हाथ जल चुका है। ऐसे में तुम अपनी एग्जाम कैसे लिख पाओगी? और ये बेल बुद्धि बना बना कर भी क्या बना रही थी? काला बर्गर। अरे तेरे पिताजी ने खाया था क्या ये काला बर्गर? लेकिन माँ, ये कोई फैंटा मैगी की तरह नहीं है, ये सच में टेस्टी होता है। इसे जापान के लोग बहुत खाते हैं। अरे बेवकूफ लड़की, तू यहाँ पर भारत में रहती है तो जापान के लोगों जैसा खाना क्यों पका रही है? जरा अपने दिमाग का भी इस्तेमाल कर और अब ये नाटक बंद कर। फिर नेत्रा सुनैना के जले हुए हाथ पर मरहम पट्टी लगाती है। माँ जी, सुनैना के दिमाग में फेमस होने का भूत सवार हो गया है। जरा रसोई खाली दिखी नहीं कि ये वहां पर अपनी उबड़ खाबड़ रेसिपीज बनाकर शूट करने लगती है। हाँ नेत्रा बहू, तूने बिल्कुल सही कहा, इसका भूत तो उतारना ही होगा, फिर चाहे जो हो जाए। अरे आप दोनों इतना क्यों सोच रहे हो? सीधे जाकर रसोई को ताला लगा दीजिए। जब भी आप दोनों का काम खत्म हो जाएगा तब आप दोनों बाहर से रसोई को ताला लगा दीजिए। सुनैना अगर रसोई को बंद देखेगी तो उसकी आदत तो छूट ही जाएगी ना। क्यों नेत्रा, सही कहा ना मैंने? हाँ माँ जी, विकास बिल्कुल सही कह रहे हैं। लेकिन उनकी सारी बातें सुनैना सुन लेती है और वह रसोई के ताले की चाबी की तरह सेम टू सेम एक दूसरी चाबी बना लेती है और चुपचाप मौके पे चौका मारते हुए रसोई में जाती रहती है, कभी सबके सोने पर तो कभी घर के खाली होने पर। इन लोगों को तो मेरा सुख देखा ही नहीं जाता। बड़े आए मेरे रेसिपीज का चैनल बंद करने वाले। इन लोगों को क्या लगा कि मैं बुद्धू हूँ? हम्म, अरे मैं तो इन सबसे ज्यादा शातिर हूँ। <laughs> फिर एक दिन उनके घर पर कुछ मेहमान आते हैं। अरे वाह अल्पना काकी, क्या खाना बनाया है आपकी बहू नेत्रा ने, सच में मजा आ गया छोले भटूरे खाकर। हाँ हाँ, सच में इस खाने को खाकर तो मेरा दिल गार्डन गार्डन हो गया जी। <laughs> Thank you aunty ji, thank you uncle ji. वैसे हम मीठे में घेवर बनाने वाले थे, लेकिन उतना समय ही नहीं मिला। मैं आप सबके लिए फ्रूट कस्टर्ड बना देती हूँ, ज्यादा वक्त नहीं लगेगा। उसकी क्या जरूरत है भाभी, मैं हूं ना, मैं सबके लिए आइसक्रीम बनाती हूँ। एक बहुत ही अमेजिंग और टेस्टी आइसक्रीम की रेसिपी जानती हूँ मैं, जिसे मैंने ही इन्वेंट किया है। अरे नहीं नहीं सुनैना बेटी, तू क्यों दिक्कत ले रही है? तेरी भाभी है ना अभी, तू आराम कर, वो फ्रूट काट कर उसका कस्टर्ड बना देगी, तू चिंता मत कर। हाँ सुनैना, तुम फिक्र मत करो, मैं अभी पाँच मिनट में बढ़िया सा फ्रूट कस्टर्ड बना दूंगी, तुम आराम करो। लेकिन भाभी।
अरे नेत्रा बेटी, तुम भी ना, अब सुनैना इतना कह रही है तो बनाने दो ना उसे। हाँ हाँ, सुनैना के हाथों की आइसक्रीम हम भी टेस्ट करना चाहते हैं। सुना है कि हाल ही में उसने फूड ब्लॉग चालू किया है। अरे नहीं आंटी जी, आप इसकी बातों में मत आइए, ये कुछ भी बना देती है। चुप रहो विकास। सुनैना बेटी, तुम जाओ और जल्दी से आइसक्रीम बना कर लाओ। हाँ अंकल जी, मैं अभी जाकर लाती हूँ आइसक्रीम। सुनैना जैसे ही रसोई में जाती है वैसे ही अल्पना, विकास और नेत्रा के पसीने छूटने लगते हैं। हो गया सत्यानाश। फिर सुनैना बचे हुए छोले भटूरों को मैश करके उसकी आइसक्रीम बनाती है और उस बेस्वाद और बकवास आइसक्रीम को खाने के बाद में सब उसे थूक देते हैं और वो सुनैना पर बहुत गुस्सा हो जाते हैं। शी, इतनी गंदी आइसक्रीम खाने से अच्छा तो हम जहर खा लेते। सारे मुंह का टेस्ट ही खराब कर दिया इसने तो। इतनी गंदी आइसक्रीम खाने के बाद में तो अब मेरा आइसक्रीम खाने पर से ही भरोसा उठ गया है। और नहीं तो क्या। अल्पना जी, कुछ सिखाइए अपनी बेवकूफ बेटी को। आइसक्रीम के नाम पर क्या दिया है क्या पता, लेकिन बहुत ही गंदा लग रहा है। लेकिन नेत्रा बेटी, तुम कितना अच्छा खाना बनाती हो और तुम्हारी ये ननद ये इतना खूंखार खाना कैसे बना लेती है? कुछ सिखाया नहीं क्या तुमने इसे? माफ कर दीजिए अंकल जी, हम इसीलिए आपको मना कर रहे थे। वो दोनों उन लोगों को खूब ताने सुनाते हैं और फिर वहां से रूठ कर चले जाते हैं। और तभी विकास सुनैना के सामने अपना फोन लाता है और उसे उसके वीडियोस पर आए गंदे गंदे कमेंट्स दिखाता है। ये देखो सुनैना, ये कोई तारीफें नहीं हो रही तुम्हारी। लोग गालियों के पुल बांध रहे हैं तुम्हारे लिए। तुम्हारी सारी कचरे जैसी घटिया और इरिटेटिंग रेसिपीज देखकर तुम्हें कितना हेट किया जा रहा है। तो फिर मैं क्या करूं भाई, मुझे इंटरनेट पर कंटेंट बनाकर फेमस होना है। मुझे कुकिंग करना पसंद है लेकिन आता नहीं है ना, इसीलिए मैं अपने मन से नए नए रेसिपीज बनाती हूँ, एकदम एंटीक रेसिपीज। पर सुनैना, यूनिक होने के साथ साथ रेसिपीज का कोई मतलब भी होना चाहिए ना। एटलीस्ट वो रेसिपीज खाने के लायक तो होनी चाहिए। और तुझे क्या लगता है सुनैना कि देखने वाले लोग पागल है क्या? अरे नेत्रा बहू और मैं कोई भी रेसिपी बनाने के लिए उससे मिलते जुलते तीन से चार वीडियो देखते हैं और उसके बाद ही खाना बनाते हैं, क्योंकि कोई भी देखने वाला गलत रेसिपी नहीं बनाना चाहेगा और ना ही उसे देखना पसंद करेगा। और सुनैना, तुम्हें तो कोई खाना भी नहीं बनाने आता, तो तुम पहले वो सीख लो ना, और फिर बाद में अपने दिमाग से नई नई रेसिपीज बनाना। हाँ, शायद आप सब सही कह रहे हो, मेरी ही गलती है, मैं ही कुछ भी बनाती रहती हूँ। और भाभी, अब से मैं आपसे और माँ से अच्छी अच्छी रेसिपीज बनाना सीखूंगी और उन्हें ही पोस्ट करूंगी और अपनी ये ऊटपटांग रेसिपीज बनाना बंद कर दूंगी। सॉरी माँ, सॉरी भाई भाभी, मेरे कारण आप सबको कितनी तकलीफें झेलनी पड़ी। सुनैना के माफी मांगने पर सभी उसे माफ कर देते हैं और अंत में वो अपने माँ और भाभी से अच्छी अच्छी और स्वादिष्ट रेसिपीज बनाना सीखती है और उन्हें बाद में जाकर अपलोड करती है। नवरात्रि खत्म होते ही करवा चौथ का पावन त्योहार आने वाला होता है। सिम्मी के शादी के बाद ये उसका पहला करवा चौथ होता है। सिम्मी बहू, ये साल तुम्हारा पहला करवा चौथ होगा। पूरे मन से और पूरी श्रद्धा के साथ ये व्रत पूरा करना, ठीक है? हाँ माँ जी, लेकिन वो मैं भी तुम्हारे लिए व्रत रखूंगा सिम्मी। सिर्फ बीवी ही अकेली व्रत क्यों रखे? जैसे पापा माँ के लिए व्रत रखते आए हैं, वैसे ही मैं भी तुम्हारे लिए ये व्रत रखूंगा। ओफो, ये मेरा पति भी ना एक नंबर का गधा है, गधा। मैं अभी अपनी सास से ये कहने वाली थी कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए मैं ये व्रत नहीं रख पाऊंगी, लेकिन अब तो मुझे ना चाहते हुए भी ये व्रत रखना ही पड़ेगा। कैसे जीऊंगी मैं कल? हे भगवान, बचा लेना मुझे। सिम्मी से भूख बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होती। उसे हर एक घंटे में कुछ ना कुछ खाने के लिए चाहिए ही होता है और करवा चौथ का ये व्रत रखना उसके लिए किसी मुश्किल कड़ी से कम नहीं होता। अगले दिन सुबह सुबह उसे उसकी सास चारू सरगी की रस्म के लिए उठा देती है। जन्मों बाद पहली बार सिम्मी इतनी सुबह जल्दी उठी होगी। माँ जी, इतनी सुबह सुबह कौन सी कसरत करानी है आज आपको? कसरत नहीं बहू, सुबह सवेरे सरगी की रस्म होती है जिसमें सास अपनी बहू को फल, मिठाई और शगुन के तोहफे देती है। ये लो बहू, तुम्हारी सरगी। अरे वाह, ये तो कितनी प्यारी साड़ी है। चलो कुछ तो अच्छा हुआ करवा चौथ के कारण। अब बस शाम का इंतजार रहेगा। सरगी की रस्म पूरी होने पर सिम्मी साज श्रृंगार करती है। सिम्मी के मायके से चारू के लिए तोहफे आते हैं। ये लो चारू, तुम्हारा बाया आ गया। बाया?
ये बाया क्या होता है? और आज मुझे तोहफे भेजने की जगह माँ पापा ने आपके लिए ये सब क्यों भेजा है माँ जी? This is not fair. अरे बहू, बाया की रस्म के अनुसार बहू के मायके से बहू की सास के लिए तोहफे आते हैं। वाह, ये मातरी तो बहुत ही स्वादिष्ट लग रही है, देखने में ही पता चलता है। समधन जी भी ना कितने तोहफे भेज दिए इन्होंने। हाय, इसे देखकर तो मेरे मुंह में पानी ही आ गया। थोड़ी देर तक तो सिम्मी कंट्रोल कर लेती है, लेकिन थोड़ी देर बाद उसकी सहन शक्ति खत्म हो जाती है और वो अपने कमरे में रखे हुए सारे स्नैक्स खा लेती है। माफ करना करवा माँ, लेकिन मुझसे रहा ही नहीं गया। अगर मैं कुछ खाती ही नहीं तो बेहोश हो जाती। और ये लंबी उम्र एंड ऑल सब दकियानुसी बातें हैं। प्यार है ये जताने के लिए व्रत रखना जरूरी थोड़ी है। तभी सिम्मी को विवेक का वीडियो कॉल आता है। हेलो वाइफी, तो कैसा चल रहा है व्रत? बस बैठी हूँ भूखी प्यासी, अब क्या करें। तुम्हारी लंबी उम्र के लिए तो मैं इतना तो करूंगी ही ना, तुम भी तो मेरे लिए इतना कर रहे हो। <laughs> हाँ वो तो है, मैं आज जल्दी ही आऊंगा। तुम सारी रस्में अच्छे से करना और फिर साथ में चांद को देखकर एक साथ व्रत तोड़ेंगे। ठीक है विवेक। उतने में विवेक की नजर सिम्मी के पीछे पड़े हुए पैकेट्स पर चली जाती है। सिम्मी, तुम्हारे पीछे वो वेफर्स का पैकेट क्या कर रहा है? कहीं तुमने वेफर्स तो नहीं खाए ना? हम्म, नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। पागल वागल हो गए हो क्या? आज के दिन मैं कुछ भी खा पी नहीं सकती। ये पैकेट तो कल का पड़ा है, वो कांताबाई अभी तक नहीं आई ना, इसीलिए वो आकर साफ कर देगी। ओके ठीक है, चलो अब मुझे ढेर सारा काम करना है, सब निपटा कर शाम को मिलता हूँ। Bye bye baby. बाल बाल बच गई आज तो मैं, वरना विवेक को पता ही चल जाता कि मैंने ये व्रत चुपके से तोड़ दिया है। क्या? अपने पीछे से अपनी सास की ये आवाज सुनकर सिम्मी बहुत घबरा जाती है। हो गया कलेश, अब तो मैं गई काम से। लेकिन खुशकिस्मती से जब वो मुड़ती है तब वो देखती है कि उसकी सास ने कुछ नहीं देखा और वो तो फोन पर बातें कर रही थी। फिर सिम्मी जल्दी से सारा खाना छुपा लेती है। कितने बजे आने वाला है? हाँ ना, कोई कह रहा है कि नौ बजे आएगा तो कोई कह रहा है कि पौने नौ बजे। जरा देखकर बताओ तो कि वहां चांद निकलने का टाइम क्या है। Thank God, माँ जी ने भी कुछ नहीं देखा। सिम्मी ध्यान से खा, वरना ये लोग कहीं तुझे ना खा जाए। शाम को सिम्मी और चारू दोनों मिलकर करवा माता की पूजा अर्चना करती है और छत पर जाकर चांद निकलने का इंतजार करती है। हाथों में पूजा की थाली, आई रात सुहागों वाली, हो चांद को देखो हाथ में जोड़ो, करवा चौथ का व्रत में तोड़ो। हर साल चांद बहुत इंतजार करवाता है, इतनी आसानी से नहीं निकलता है। अच्छा ऐसी बात है क्या? तुम्हारी मौसी सास का फोन आया था, वहाँ चंडीगढ़ में तो दिख गया है चांद, अब बस यहाँ मुंबई में दर्शन हो जाए चांद के। वैसे बहू तुम तो एकदम टकाटक हो, आज तो तुम बिल्कुल कमजोर नहीं लग रही। जी माँ जी, आखिर बहू किसकी हूँ? <laughs> ये बात तो है। अरे माँ जी, अब आपको क्या पता कि मैं सुबह से सब कुछ ठूसती आ रही हूँ, इसीलिए इतने टकाटक लग रही हूँ, वरना अब तक तो मैं भूखी प्यासी टपक ही जाती। एक घंटा बीत जाता है, लेकिन ना तो सिम्मी और चारू के पति घर आते हैं, ना चांद नजर आता है। इसी बात का फायदा उठाते हुए सिम्मी फिर से अपने कमरे में जाकर छुपाए हुए स्नैक्स खोलकर खाने लगती है। तभी वहां पर अचानक से विवेक आ जाता है और सिम्मी को यूं खाते हुए देखकर वो एकदम हैरान रह जाता है। सिम्मी, ये क्या, तुमने तो मेरे आने से पहले ही इतने सारे स्नैक्स, इसका मतलब तुम दिन भर खा रही थी, तुमने आज व्रत रखा ही नहीं। सॉरी विवेक, वो वो मुझसे भूख सही नहीं गई, इसीलिए ये मैंने स्नैक्स खाए और थोड़ी कोल्ड ड्रिंक्स भी पी ली। मैं तुम्हारे लिए दिन भर भूखा प्यासा रहा, सिर्फ तुम्हारे लिए, और तुम यहाँ ये सब कर रही थी। तुमने मेरा दिल दुखाया है सिम्मी। सॉरी विवेक, मेरा इंटेंशन तुम्हें हर्ट करने का नहीं था। तो फिर क्या था तुम्हारा इंटेंशन सिम्मी? लेकिन विवेक, ये तो एक व्रत ही है ना, अगर तोड़ दिया तो इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि मुझे तुम्हारी कोई कदर ही नहीं और मुझे तुमसे प्यार नहीं है। बात वो नहीं कि तुम्हें मुझसे प्यार है या नहीं, बात रस्मों की है, पूजा की है, बात हमारे शादी के बंधन की है। मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई Vivek, I am sorry. Simmi, अगर ये सिर्फ एक साधारण सा त्योहार है तो फिर शादी भी साधारण सी रस्म है। क्यों करनी शादी फिर? रहो ऐसे ही बिना शादी के। क्यों लगाना सिंदूर? क्योंकि ये सब हमारे रस्म रिवाज है। अगर हम ही इन्हें मार देंगे तो इन्हें जिंदा कौन रखेगा? तुम सही कह रहे हो विवेक, मुझसे गलती हो गई। And thank you so much मेरी आंखें खोलने के लिए, मुझे करवा चौथ के व्रत का महत्व समझाने के लिए। विवेक सिम्मी को माफ कर देता है और अगले साल से सिम्मी भी करवा चौथ का व्रत रखने लगती है और दोनों मियाँ बीवी साथ में खुशहाल और समृद्ध जीवन जीते हैं।